Hello everyone, good evening, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे ModernHistory का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, भारत का संवैधानिक इतिहास। इससे जुड़े जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं उनमें से मैंने यहाँ पे पूरी पूरी कोशिश की कि वो तो कवर हो ही, साथ साथ एक्स्ट्रा जो भी नॉलेज है मैं आपको देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा और उसका एक्सप्लेनेशन तो हम करेंगे ही साथ में। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, इसमें आपको 45 तो एमसीक्यू देखने को मिलेगा और अलग से जो भी क्वेश्चंस होंगे वो आपको सुनते रहने से बहुत सारे क्वेश्चन याद भी हो जाएंगे, तो ध्यान से देखिएगा। आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको करना ये है कि इससे जितने भी इसकी सीरीज है, यानी कि आधुनिक भारत के मैंने करीब करीब छः से सात पार्ट ऑलरेडी करा रखा है, ये हमारा करीब सातवां या आठवां पार्ट है, तो आप बाकी के पार्ट्स को भी ज़रूर देखिए, यानी कि बाकी के लेक्चर को ज़रूर देखिए, क्योंकि उसमें जो एग्जाम्स में पॉइंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मैंने अलग से कवर करा रखे हैं, तो आप उन सारे वीडियो को ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चंस को डील करते हैं। भारतीय विधानपालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1919 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा। अब हम लोग बात करेंगे इससे जुड़ी जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, दो 1919 से भारत सरकार अधिनियम से कई सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा क्या मैं बता रहा हूँ। देखिए, केंद्र में द्विसदनीय विधायिका की स्थापना हुई थी, पहली पॉइंट्स। प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली अपनाई गई थी इसी के द्वारा, ठीक है। महिलाओं को मत देने का अधिकार जो हुआ था 1919 भारत सरकार अधिनियम के द्वारा हुआ था। प्रांतों में द्वैत शासन की स्थापना हुई थी इसी के द्वारा। लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी, लोक सेवा का गठन कह सकते हैं, की गई थी इसी के द्वारा। महालेखा परीक्षा की नियुक्ति का जो प्रावधान बनाया गया था वो 1919 भारत सरकार अधिनियम के द्वारा ही बनाया गया था। तो हो गया ना, इससे जुड़ी हुई बहुत सारे क्वेश्चंस, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है कि 1919 के भारत सरकार अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख या विशेषता है। क्या होगा राइट आंसर बताइए। 1919 के भारत सरकार अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस आपको बता करके बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। देखिए, मैंने आपको जस्ट ऊपर में बताया कि प्रांतों में जो कार्यकारिणी सरकार के द्वै शासन की स्थापना की गई थी, बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। प्रांतों में द्वै शासन की स्थापना मैंने ऊपर में बताया। साथ ही साथ यहाँ पे बता दूं कि मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था इसके द्वारा नहीं की गई थी, ये आपका 1919 से ये की गई थी 1909, यानी कि मार्ले मिंटो अधिनियम के द्वारा। एक चीज़ और बता दूं कि 1919 को क्या कहते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन जो था मंडलों की व्यवस्था की गई थी वो 1919 मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के द्वारा की गई थी, ठीक है। तो ये इसके अंतर्गत नहीं आएगा।
थर्ड पॉइंट बात करें तो केंद्र सर, केंद्र द्वारा प्रांतों में विधान शक्ति की हस्तांतरण, ये तो करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर हम सी को टिक करेंगे। ठीक है, वन एंड थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन ये कह रहा है कि भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्य को बताइए किस तरह से चुना गया था, निर्वाचित किया गया था, ये आपको बताना है किस तरह से चुना गया था। भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली जो संविधान सभा के सदस्य थे उनको विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं द्वारा चुना गया था, इसलिए ऑप्शन नंबर सी होगा, ध्यान रखिएगा, विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं के द्वारा चुना गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान हुई थी। One of the most important questions. भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की जो शक्ति प्राप्त हुई थी वो किस अधिनियम के तहत? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ बानवे के अधिनियम के तहत। ठीक है, और इस अधिनियम का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि सबसे कह सकते हैं कि प्रमुख विशेषता है, वो है कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति का आरंभ हुआ था इसी के द्वारा अठारह सौ बानवे। और हम लोगों ने सबसे ऊपर में क्या देखा था कि प्रत्यक्ष निर्वाचन जो प्रणाली अपनाई गई थी वो उन्नीस सौ उन्नीस में हो गई थी। ठीक है, तो ये दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना। अगर कभी पूछ दे डायरेक्ट क्वेश्चंस कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति की आरंभ हुआ था किस अधिनियम के तहत, तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के तहत, और प्रत्यक्ष पूछे तो उन्नीस सौ उन्नीस। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए थर्ड सो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, सॉरी क्वेश्चन नंबर फाइव में ये कह रहा है कि संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था। जस्ट ऊपर वाला ही क्वेश्चन है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड क्वेश्चन जब लोगों ने देखा था वही थोड़ा सा घुमाया गया कि संविधान सभा में सदस्यों का जो चुनाव कैसे हुआ था, तो मैंने आपको बताया कि प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा चुने गए थे, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, विभिन्न प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा चुने गए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, लेकिन बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। देखिए, किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा कब किया गया था, तो सत्रह सौ चौहत्तर में किया गया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, कब किया गया था, लोग गलती कर देते हैं सत्रह सौ तिहत्तर को टिक करके आ जाते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत चौहत्तर में किया गया था। ठीक है, और इसके प्रथम अगर बात करें कि मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो सर एलिजा इम्पे प्रथम इसके मुख्य न्यायाधीश थे। ठीक है, मुख्य न्यायाधीश थे, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए क्या कह रहा है कि केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था। केंद्र में द्वैत शासन अधिनियम जो है वो किसके अंतर्गत स्थापित किया गया था, केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना जो की गई थी वो की गई थी, कह सकते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा, ठीक है। और प्रांतों में द्वैत शासन की स्थापना जो की गई थी वो 1919 के तहत हम लोगों ने ऑलरेडी ऊपर में देखा हुआ था, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है कि आंतरिक मंत्रिमंडल सदस्य के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है। तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, आंतरिक मंत्रिमंडल सदस्य के अनुसार कौन सा मिलान यहाँ पे सही नहीं है, तो बताइए कि क्या होगा करेक्ट आंसर। तो चलिए यहाँ पे हम एक एक मैच करके देखते हैं क्या सही है क्या गलत है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को कौन सा मंत्रालय मिला था, यानी कि वो गृह मंत्री थे, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं आंतरिक मंत्रिमंडल। देखिए आंतरिक मंत्रिमंडल का जो गठन हुआ था वो 2 सितंबर 1946 को कैबिनेट मिशन योजना के तहत किया गया था। डेट भी याद रखेंगे, 2 सितंबर 1946 को कैबिनेट मिशन योजना के तहत किया गया था, ठीक है। जिसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष थे वायसराय लॉर्ड वेवेल, ठीक है, उन्हीं के कार्यकाल में तो वो अध्यक्ष थे, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें कि उपाध्यक्ष कौन थे तो ध्यान रखेंगे इसके उपाध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू, बहुत इंपॉर्टेंट जवाहरलाल नेहरू। अब हम लोग बात करते हैं इसमें किसको कहाँ किन कौन कौन सा विभाग मिला था। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे इनको गृह मंत्री का बिल्कुल करेक्ट है। सरदार बालदेव सिंह जो थे इनको क्या था, था रक्षा मंत्री, ये भी करेक्ट है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को क्या मिला था, तो खाद्य और कृषि मंत्री थे, ये भी आप याद रखेंगे। और साथ ही चौथे अगर बात करें तो सी राजगोपालचारी, यहाँ पे ये गलत है, ये श्रम मंत्री नहीं थे। सी राजगोपालचारी जो थे ये इनको शिक्षा मंत्री यानी कि शिक्षा विभाग इनको दिया गया था। और श्रम मंत्री के रूप में अगर हम बात करें तो वो कौन थे, तो जगजीवन राम, ठीक है, जगजीवन राम। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ऑप्शन डी जो है वो सही तरीके से मैच नहीं कर रहा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। तो ये चारों मैंने बहुत इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर रखा था, तो आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कह रहे हैं कि 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे। जस्ट अगर अपने ऊपर वाला ध्यान से सुना तो बस वही क्वेश्चन यहाँ पे मैंने इंक्लूड किया, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने आपको ऊपर में क्या बताया था कि 1946 में जो अंतरिम सरकार हुई थी उसके अध्यक्ष तो लॉर्ड वेवेल थे, लेकिन उप उपाध्यक्ष जो थे वो कौन थे, यानी कि उपसभापति थे Jawaharlal Nehru. Option A will be correct answer, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है कि संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे। तो आपको पता है कि संविधान सभा के गठन के पश्चात जो कि एक अस्थायी अध्यक्ष यानी कि जो पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, उसमें अस्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था। और जस्ट उसके दो दिन बाद जो दूसरी बैठक हुई यानी कि 11 दिसंबर 1946 को, उसमें स्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था। यानी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर अस्थायी अध्यक्ष के रूप में राजेंद्र प्रसाद बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या कह रहे हैं कि भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे। भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो भारत के संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को जाना जाता है। Option A will be correct answer. Question number twelve में कह रहा है कि भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का जो विचार सबसे पहले प्रस्तुत किया गया था किसके द्वारा किया गया था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्वराज पार्टी 1924। ठीक है, स्वराज पार्टी के द्वारा 1924 में सबसे पहले इनके द्वारा ही पेश किया गया था। स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था? 1923 ईस्वी में, ये आप याद रखिएगा, मोतीलाल नेहरू और जो कि सी आर दास के द्वारा। क्लियर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले विचार किसने रखा था, तो स्वराज पार्टी 1924 में रखा गया था। और मैं आपको बता दूं कि संविधान सभा के निर्माण की जो आ, ये आ, कि कहा गया था, तो इसको कांग्रेस ने अपनाया कब था, स्वीकार कब किया था? तो कांग्रेस ने इसको 1937 के फैजपुर जो महाराष्ट्र में हुआ था अधिवेशन, उसमें इस भाग को यानी कि स्वीकार किया गया था, इस मांग को स्वीकार किया गया था, सॉरी इस मांग को स्वीकार किया गया था। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए क्या है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? तो भारतीय संविधान सभा की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी 9 दिसंबर 1946, जो कि पहली बैठक जो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, जिसके जो अस्थायी अध्यक्ष की बात करें तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 14 की भारतीय संविधान को बनाने हेतु संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? कुल कितने अधिवेशन हुए थे बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 12 अधिवेशन हुए थे। और कुल कितने समय लगे थे तो आपको वो तो जनरली पता ही है कि दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन, इसमें तो मुझे बताने की जरूरत नहीं थी। ऑप्शन नंबर बी फिलहाल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 15, संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्षों के लिए स्थगित करने की बात किसने कही थी? वयस जो कि संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्षों के लिए स्थगित करने की बात किसने कही थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मौलाना आज़ाद। ठीक है, मौलाना आज़ाद ने ये बात कही थी। Option D will be correct answer. 16 में क्या करें कि क्रिप्स मिशन को किसने उत्तर दिनांकित चेक कहा था? क्रिप्स मिशन को किसने उत्तर दिनांकित चेक कहा था? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Mahatma Gandhi ने कहा था उत्तर दिनांकित चेक। लेकिन एक और थे जो कि हम कह सकते हैं डॉक्टर पटाभी सीतारमैया जो थे, इन्होंने इसके बारे में क्या कहा था, जो कि क्रिप्स मिशन के बारे में इन्होंने कहा था अगस्त प्रस्ताव का परिवर्तित संस्करण मात्र। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, अगस्त प्रस्ताव का परिवर्तित संस्करण मात्र कहा था। किसने कहा था? तो मैंने आपको बताया डॉक्टर पटाभी सीतारमैया ने ये बात कही थी। ठीक है, गांधी जी ने ये बात कही थी उत्तर दिनांकित चेक। चलिए अगला क्वेश्चन क्या करें कि 1735 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियाँ किसको दी गई थी? देखिए कभी-कभी अवशेष शक्तियाँ लिखता है और कहीं-कहीं अवशिष्ट शक्तियाँ लिखता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बात वही है। ठीक है, तो अवशिष्ट शक्तियाँ कहने का मतलब क्या होता है कि आपको पता है कि जो हमारे सातवीं अनुसूची में तीन भाग बांटे गए हैं, संघ, राज्य और एक समवर्ती, और इन तीनों के अलावा भी जो भी विषय बच जाते हैं उनको अवशिष्ट शक्तियाँ, अवशेष शक्तियाँ कहते हैं, ठीक है। और 1935 के अधिनियम के द्वारा जो भी ये दी गई थी शक्तियाँ वो गवर्नर जनरल को दी गई थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता, ठीक है। और अवशिष्ट शक्तियाँ के अतिरिक्त भी कुछ चीज़ें थी जैसे कि विदेशी, प्रतिरक्षा और कुछ आपातकालीन अधिकार गवर्नर जनरल को प्रदान किया गया था। क्लियर। आगे देखिए नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो जब भी बात संघ की आती है तो वहाँ पे आपको जवाहरलाल नेहरू को टिक करना होता है। जैसे अगर बात करें संघ संविधान समिति तो जवाहरलाल नेहरू, संघ शक्ति समिति तो जवाहरलाल नेहरू, और अगर क्वेश्चन में पूछ ले कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। वहाँ पे आप टिक करेंगे प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, जो कि बहुत बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस कानून के तहत वायसराय को अपनी कार्यकारिणी के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने का अधिकार दिया गया था? किस कानून के तहत वायसराय को अपनी कार्यकारिणी के सदस्यों को, सदस्यों की जो संख्या थी उसको वृद्धि करने का अधिकार दिया गया था? तो right answer will be option A 1861, ठीक है, 1861 के अधिनियम कह सकते हैं। और हम लोगों ने ऊपर में देखा था अठारह सौ बानवे में क्या हुआ था, अठारह सौ बानवे अधिनियम के तहत बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान की गई थी। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है कि ब्रिटिश भारत में महिलाओं को सर्वप्रथम मताधिकार कब प्रदान किया गया था? मताधिकार कब दिया गया था कि वो मत दे सकती हैं? ऊपर हम लोगों ने इस क्वेश्चन के बारे में फर्स्ट क्वेश्चन में ही मैंने आपको बताया था, इसीलिए तो बोला था कि ध्यान से सुनिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है कि 1919 के अधिनियम के द्वारा, option number B correct answer हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे क्या कह रहा है कि भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच दिया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? तो जस्ट हम लोगों ने ऊपर में थोड़ा सा क्वेश्चन देखा था इसी के बारे में कि अवशेष जो शक्ति है वो किसको दी गई थी, गवर्नर जनरल को दी गई थी। तो जो भारत में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन हुआ था वो किसके आधार पर किया गया था? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के आधार पर किया गया था, ठीक है। संघ, राज्य और समवर्ती सूची में बांटी गई थी, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। Option C will be correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? ये किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? जो ये सुझाव दिया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है कि संविधान निर्माता की संज्ञा किसे प्रदान की गई है? संविधान निर्माता की संज्ञा किसे प्रदान की गई है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है हमारा option number D, doctor Bhimrao Ambedkar को। ठीक है, क्यों दिया गया था? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष होने के कारण ही इनको जो कि संविधान निर्माता की संज्ञा दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और थर्ड को पढ़िए और बताइए कि उपरोक्त में से कौन सा कथन जो यहाँ पे सही है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन और यहाँ पे एक जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको है जो कि डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। देखिए पहला पॉइंट में क्या कह रहा है कि भारतीय, भारत की जो संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप जो है 22 जुलाई 1947 को अपनाया। यही पॉइंट जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछा था और ये डेट दिया जाता है, तो यार इस डेट को आप याद रखेंगे 22 जुलाई 1947, बिल्कुल करेक्ट है। राष्ट्रीय ध्वज के बीच जो तिलियां हैं वो 21 है, ये तो गलत है, आप सभी को पता है कि 24 तिलियां हैं। ठीक है, और थर्ड पॉइंट बात करें तो राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात तीन अनुपात चार, ये पॉइंट भी गलत है। तीन लम, चौड़ाई और लंबाई के अनुपात हम देखें तो दो अनुपात तीन होता है, चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात तीन। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आप समझ लेंगे। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन सही है, केवल एक सही है। ऑप्शन नंबर हम बी को टिक करेंगे। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से अटेम्प्ट कीजिएगा, अगर आप ओ एम आर सीट पे रंगोगे तो थोड़ा सा आपको संभालना पड़ेगा, अदरवाइज आप डेफिनेटली गलत कर दोगे। क्वेश्चंस में क्या कह रहा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा के प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे। ध्यान दीजिएगा, अन्य सदस्य थे। बहुत लोगों ने यहाँ पर भी गलती कर दिया होगा, प्रारूप समिति में कुल 7 सदस्य को मार करके टिक करके आगे बढ़ सकते थे, लेकिन थोड़ा सा अगर आप ध्यान दोगे तो अन्य सदस्य पूछा जा रहा है कि इनकी अध्यक्षता में अध्यक्षों को मिलाकर के कुल 7 सदस्य थे। अगर हम अध्यक्ष को लें तो यहाँ पे अन्य सदस्य की संख्या 6 हो जाएगी, इसलिए ऑप्शन नंबर हम डी को टिक करेंगे। ठीक है, यही थोड़ा सा यहाँ पे समझना था। तो यही होता है एग्जाम्स में, आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। एग्जाम्स में टाइम तो आपको बहुत मिलेगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, थोड़ा सा आप संभल करके कीजिए। ठीक है, अगर ऑनलाइन होता है तो वहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक बार दो बार आप अलग अलग क्वेश्चंस आंसर को टिक कर सकते हैं, लेकिन ओ एम आर सीट पे क्या होता है, आप एक बार रंग दिए तो आप गलत कर दिए। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है कि संविधान सभा ने बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन कब किया था। देखिए प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था इनकी अध्यक्षता में, जिनको हम लोगों ने ऊपर में देखा था, संविधान निर्माता की संज्ञा भी दी गई थी इसी के कारण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है कि 29 अगस्त 1947 को इन जो कि इस प्रारूप समिति का गठन किया गया था। Option D will be correct answer. Clear. चलिए अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने संवैधानिक निरंकुशता के सिद्धांत का अनुमोदन किया। बताइए कि किस अधिनियम ने संवैधानिक निरंकुशता के सिद्धांत का अनुमोदन किया।
क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर अगर आपने ऑप्शन नंबर सी को टिक किया तो बिल्कुल करेक्ट है, 1935 का अधिनियम। 1935 के अधिनियम से हम लोगों ने कई सारी चीज़ें देखा, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ। देखिए ध्यान रखिए, कभी-कभी पूछा जाता है कि भारत से जो वर्मा है यानी कि म्यांमार जो है वो अलग किस अधिनियम के तहत किया गया था, उसको अलग किया गया था। तो ये 1935 अधिनियम के तहत ही किया गया था, जो कि 1937 में हम कह सकते हैं कि वो अलग हो गया था इसी अधिनियम के तहत 1937 में, ठीक है। और साथ ही साथ जब ये अलग हुआ तो उसी वक्त दो नए प्रांत भी बनाए गए थे, निर्माण किए गए थे, उड़ीसा और सिंध। तो ये दो पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो बताइए कि प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो यहाँ पे क्या है करेक्ट आंसर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कि प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष के रूप में सरदार पटेल को जाना जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगर हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को लें तो यहाँ पे संचालन समिति या फिर कह सकते हैं एक और थे नियम समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में प्रत्येक वर्ष कब जो कि विधि दिवस मनाया जाता है? विधि दिवस को हम कह सकते हैं कानून दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर? तो भारत में प्रत्येक वर्ष विधि दिवस के रूप में हम लोग 26 नवंबर को मनाते हैं। अब बात करते हैं कि ये 26 नवंबर को ही क्यों मनाया जाता है। तो 26 नवंबर को हमारा संविधान जो कि अपनाया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। देखिए यहाँ पे भी कुछ लोग गलती कर देते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान अपनाया गया था और पूरी तरह से ये लागू हुआ, आपको पता है कि 26 जनवरी 1950 को ये पूरी तरह से लागू हुआ था। तो अब जब अपनाए की बात पूछे तो वहाँ पे आपको 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास टिक करना है और लागू पर कहा जाए तो 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। आई होप कि आपको अब डाउट नहीं रहेगा। तो ध्यान रखिएगा 26 नवंबर को प्रत्येक वर्ष विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न ये कह रहे हैं कि अंतरिम सरकार के संबंध में निम्नलिखित में से यह कथन किसने कहा है कि यह एक देश की सरकार है जिसे दो राष्ट्र चला रहे हैं। तो बताइए कि अंतरिम सरकार के संबंध में निम्नलिखित में से किसने यह कथन कहा था कि यह एक देश की सरकार है जिसे दो राष्ट्र चला रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ इतने ही लिखा जाएगा कि यह एक देश की सरकार है, दो राष्ट्र चला रहे हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसके संबंध में ये बात कही थी, तो ये आप ध्यान रखेंगे अंतरिम सरकार के बारे में ये बात कही थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप वर्मा भारत से अलग हुआ था। देखिए इसीलिए मैं बोल रहा था कि ध्यान से सुनिए, अगर आप उतने ध्यान से सुना होगा तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को करना कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने डेफिनेटली कर ही लिया होगा कि वर्मा भारत से अलग हुआ था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत 1937 में, ठीक है। तो ये चीज़ राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी।
भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था, जो हम लोगों ने कथन में देखा था, सॉरी जो हाँ कथन वाला क्वेश्चन था वन टू थ्री करके, उसमें मैंने आपको बताया कि राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम स्वीकार कब किया, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, इसलिए ऑप्शन नंबर हम ए को टिक करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो भारतीय सॉरी संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। ऑप्शंस नंबर बी को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य निम्नलिखित में से कौन थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर जानने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए आप लोग वीडियो तो देखते हो यार, वीडियो को लाइक नहीं करते हो, जिससे हमको संतुष्टि नहीं मिलती है कि आपके लिए इतना मेहनत करते हैं और आप लोग उतना हमें अच्छा सपोर्ट नहीं कर पाते हो। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो का लाइक का टारगेट मैं चार सौ रखता हूँ, प्लीज़ इस लाइक को आप कंप्लीट कर दो, चार सौ लाइक किसी भी तरह से आप कंप्लीट कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखिए अब बात करते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर की। तो प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य की बात करें तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि के ए मुंशी जो थे वो एकमात्र कांग्रेसी सदस्य थे, ठीक है, option C will be correct answer. Next question क्या कह रहे हैं कि संघ संविधान समिति के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? बात यहाँ पे संघ की आ गई तो मैंने आपको ऊपर बताया था कि जब भी बात संघ की आ जाए तो वहां पे आपको आंख बंद करके ऑप्शन नंबर बी यानी कि जवाहरलाल नेहरू को टिक करना है, ठीक है, option B will be correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है, अंतरिम सरकार का गठन किस योजना के तहत किया गया था? अंतरिम सरकार का गठन किस योजना के तहत किया गया था? ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था कि 2 सितंबर 1946 को, जो कि कैबिनेट मिशन योजना के तहत। Option number B correct answer होगा। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे लॉर्ड वेवेल, क्योंकि उन्हीं के शासन यानी कि वो भी उस वक्त वायसराय थे, और उपाध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया था। और यहाँ पे गृह मंत्री की बात हम लोगों ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की थी। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखने, डायरेक्ट क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार हो, ही होगा, यह कथन निम्नलिखित में से किसने कहा था? भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा, यह कथन निम्नलिखित में से किसने कहा था? सुपर क्वेश्चन है, बताइए। तो ये जो बात कही थी महात्मा गांधी जी के द्वारा कही गई थी, और कब कही गई थी? तो 1922 में कही गई थी। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट उतना तो नहीं है लेकिन आप याद रखेंगे 1922 में कही गई थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है कि भारत में संविधान सभा का गठन किस की संस्कृति के आधार पर किया गया था? संविधान सभा का जो गठन हुआ था वो किसकी संस्कृति के आधार पर किया गया था? तो right answer will be option A, cabinet mission योजना 1946 के संस्कृति के आधार पर किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कि भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस अधिनियम द्वारा हुआ?
भारत और पाकिस्तान का विभाजन किस अधिनियम द्वारा हुआ? यहाँ पे देखिए दो क्वेश्चन बनता है। अगर योजना पूछ ले तो माउंटबेटन योजना के तहत, अगर यहाँ पे भारत अधिनियम पूछे तो अधिनियम के तहत बात करें तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के तहत, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। योजना कहता है किस योजना के तहत, तो माउंटबेटन योजना। अगला पॉइंट क्या है कि यदि कांग्रेस विभाजन स्वीकार न करती तो एक पाकिस्तान के स्थान पर कई पाकिस्तान बनते, ये किसने कहा था? तो देखिए कांग्रेस विभाजन को स्वीकार ना करती तो एक पाकिस्तान के स्थान पर कई पाकिस्तान बनते, ये जो बात कही गई थी वो किसने कही थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कही थी। Option C will be correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि मूल भारतीय संविधान में शामिल किए गए निम्नलिखित तथ्यों में से कौन सही नहीं है। तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए और उसके बताइए कि कौन सा कथन, या सॉरी यहाँ पे जो तथ्य दिया गया, यहाँ पे मैच जो किया गया अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे, अनुसूची आठ भाग बाईस, तो कौन सही नहीं है। यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मूल भारतीय संविधान के अनुसार क्या होगा राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपने ऑप्शन नंबर डी को टिक किया तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि यहाँ पे कोई भी गलत नहीं है। मूल भारतीय संविधान में यही सब शामिल किए गए थे, अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ पंचानवे था, अनुसूचियों की संख्या आठ थी और भाग बाईस थे। अब आपके एक छोटा सा क्वेश्चन, ठीक है, अब आप नीचे कमेंट्स करके ये बताइए कि अगर वर्तमान स्थिति के अनुसार हम देखें तो हमारा भारतीय संविधान में यहाँ पे इन्हीं तत्वों के अनुसार कितने कितने होंगे, यानी कि अनुच्छेदों की संख्या क्या है, अनुसूचियों की संख्या क्या है और भाग की संख्या क्या है। तीनों के तीनों आप नीचे कमेंट्स करके बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगस्त प्रस्ताव के समय वायसराय निम्नलिखित में से कौन थे? अगस्त प्रस्ताव के समय वायसराय कौन थे? तो बात करते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर का। तो देखिए अगस्त प्रस्ताव हुआ कब था? आठ अगस्त उन्नीस सौ चालीस को। आठ अगस्त उन्नीस सौ चालीस, यानी कि अगर हम बात करें कि इस समय के अंतर्गत कौन थे वायसराय, तो भारत के वायसराय थे लॉर्ड लिनलिथगो, क्योंकि लॉर्ड लिनलिथगो का शासनकाल जो था वो उन्नीस सौ छत्तीस से लेकर के उन्नीस सौ तैंतालीस था, ठीक है, उन्नीस सौ तैंतालीस। और भारत छोड़ो आंदोलन जो हुआ था वो इन्हीं के शासनकाल में हुआ था, जिसके अंतर्गत करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने दिया था, जो कि पेपर के लिए सुपर डुपर क्वेश्चन माना जाता है। तो फिलहाल अगर हम बात करें राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी अगस्त प्रस्ताव लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ चालीस को पौनार आश्रम से हुआ था, ठीक है। तो ये आपको बताना है कि किस राज्य में स्थित है, यानी कि यहाँ पे आपको बताना है कि पौनार आश्रम जो है वो किस राज्य में स्थित है। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन बन सकते हैं, कब स्टार्ट हुआ था? अक्टूबर उन्नीस सौ चालीस में, कहाँ से? तो पौनार आश्रम से, और ये कहाँ पे पड़ता है? तो ये महाराष्ट्र में पड़ता है। Option number C right answer हो जाता है। कांग-, अभी आपको बता दूं कि ये हुआ क्यों था। तो देखिए कांग्रेस ने अगस्त प्रस्ताव के विरोध में इसको आरंभ किया था। और ये क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो ये व्यक्तिगत सत्याग्रह इसके विचारधारक के पोषक कौन थे, तो गांधी जी थे, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, गांधी जी को माना जाता है। अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम को निम्नलिखित में से किसने अनेक ब्रेकों वाली इंजन रहित गाड़ी कहा है, बताइए।
कि 1935 अधिनियम को निम्नलिखित में से किसने अनेक ब्रेकों वाली इंजन रहित गाड़ी कहा है? तो राइट आंसर क्या होगा? Option number A, Pandit Jawaharlal Nehru ने ये बात कही थी, ठीक है। और इसी के संबंध में मोहम्मद अली जिन्ना ने भी एक बात कही थी कि पूर्णतः सड़ा और मूल रूप से बुरा, ठीक है। ये थोड़ी सी बात इन्होंने कही थी कि पूर्णतः सड़ा और मूल रूप से बुरा, इसी के बारे में कहा गया था 1935 के संबंध में, जो कि मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी द्वारा स्थापित बोर्ड ऑफ कंट्रोल को किस अधिनियम द्वारा समाप्त कर दिया गया था? बोर्ड ऑफ कंट्रोल को किस अधिनियम के द्वारा समाप्त कर दिया गया था? तो महारानी विक्टोरिया की जो घोषणा हुआ था उसी घोषणा के अंतर्गत, ठीक है, 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को जो घोषणा हुआ था, जिसको मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि लॉर्ड कैनिंग ने इलाहाबाद के मिंटो पार्क में पढ़ करके इस घोषणा को सुनाया हुआ था। तो 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन के अधिनियम के तहत ही, जिसको भारत सरकार, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन का भी कहा जाता है, तो पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा जो स्थापित हुआ था बोर्ड्स ऑफ कंट्रोल, इसको समाप्त कर दिया गया था। Option A will be correct answer. अब आपके लिए दो क्वेश्चन जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है और इन दोनों क्वेश्चन को हम लोगों ने ऑलरेडी ऊपर में डिस्कस कर चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप नीचे कमेंट्स करके बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध कब किया गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप नीचे कमेंट्स करके बताएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ एक और क्वेश्चन यहाँ पे आप देख रहे हैं जो कि क्वेश्चन नंबर 47 ये है कि संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी नीचे आप कमेंट्स करके बताएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो जो मैंने लाइक का टारगेट 400 रखा है आप उसको ज़रूर कंप्लीट करें। बहुत ख-, खुशी मिलेगी कि आप लोगों ने हमें सपोर्ट किया। और इसी तरह की और जो न्यू लेक्चर आएंगे, आधुनिक भारत को हम लोग एक एक टॉपिक को पढ़ रहे हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक भी किया करें, शेयर भी किया करें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखें। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.